Hello everyone, welcome back to our channel. तो इस लेक्चर में हम लोग 12.1 कंप्लीट करने वाले हैं। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में 12.1 का बेसिक कॉन्सेप्ट और एक क्वेश्चन सॉल्व कराया था। I hope आपने वो वीडियोस को अच्छे से देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो जाके पहले वो वीडियो को देख लो ताकि आपका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, वरना ये वीडियो में जो मैं आपको कराने वाली हूँ आपको समझ में नहीं आएगा। ओके, तो पहले आप लोग लेक्चर नंबर 1 देखो, फिर ये लेक्चर, लेक्चर नंबर 2 स्टार्ट करना। चलो करते हैं कंटिन्यू। क्या है, लास्ट टाइम मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 कराया था, ठीक है। तो अब, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 का सब क्वेश्चन 2 सॉल्व करने वाले हैं। क्या दिया हुआ है, प्रिंसिपल का अमाउंट है 5000, रेट कितना दिया हुआ है 8% और टाइम कितना दिया हुआ है 3 ईयर। अब आप लोग कैसे सॉल्व करोगे, स्टेप क्या रहेगा आपका, पहला हो गिवन कि क्वेश्चन में हमें दिया क्या है, तो क्या गिवन है हमें, देखो प्रिंसिपल दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग लिखोगे पी कितना है 5000, फिर क्या आपको रेट दिया हुआ है कितना 8% एंड आपको नंबर ऑफ ईयर मतलब 3 ईयर्स दिए हैं। अब आपको फार्मूला अप्लाई करना है और सॉल्व करना है, बस आपका आंसर आ जाएगा। चलो फार्मूला क्या होता है, A is equal to P bracket 1 plus R upon 100 और यहाँ पे आ जाएगा एन। ओके, अब क्या हो जाएगा, वैल्यू पुट कर दो फटाफट। पी कितना है आपको 5000, साथ में सॉल्व करना मेरे, ओके, वरना आपको आएगा नहीं, बोलोगे मिस कितना इजी है, मैंने फॉर्मूला याद कर लिया, बस हो गया। सम सॉल्व करना भी जरूरी है क्योंकि मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे बहुत डिफिकल्ट होने वाला है। आर कितना है आपका 8%, number of year 3, A is equal to क्या हो जाएगा 5000। अब यहाँ देखो 100 का मल्टीप्लाई अगर आप 1 से करोगे तो आपको मिलेगा 100 प्लस 8 हो जाएगा आपका 108 अपॉन 100 रेस टू 3। अब कितने बार आया 3 बार। अगर मैं बोलूँ 2 रेस टू 3 तो आप बोलोगे miss 2 into 2 into 2, right. तो मैं इसको भी इसके फॉर्म में लिखूंगी। कैसे, देखो यहाँ पे क्या करोगे आप लोग, A, A is equal to 5000 108 upon 100, again 108 upon 100, फिर क्या हो जाएगा 108 अपॉन 100। ओके, अब हम लोग को ये सॉल्व करने में थोड़ा इजी हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is equal to 30, यहाँ पे देखो 30, तो 30 यहाँ पे कट करो 1 2 और ये हो गया 3। क्या हो जाएगा 5 into 108 into 108 upon 10 into 108 upon 100। Okay, ये आया।
फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। ओके, अब यहाँ देखो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, one zero eight into one zero eight into one zero eight, hundred into two कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड। अब ये तीनों का आपको मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ देखो ए इज इक्वल टू, अब देखो मैं क्या करूँगी, वन जीरो एट को टू हंड्रेड से हम लोग कैंसिल करेंगे क्योंकि यहाँ पे ये कैंसिल हो रहा है। ओके, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू फाइव ज़ा और ये जाएगा टू फोर ज़ा, कितना जाएगा fifty four into one zero eight into one zero eight upon hundred. तो ये और भी इजी हो गया। अब इन तीनों का आपको मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड बाय हंड्रेड करना है तो आपको अमाउंट मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम लोग करेंगे कैसे, देखो one zero eight into one zero eight, फिर जो भी आंसर आएगा उसमें आप लोग को मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी फोर करना है। यहाँ देखो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर हो जाएगा, ये एट जीरो जीरो, ये सिक्स हो गया, एट वन ज़ा एट, फिर यहाँ पे जीरो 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 हो जाएगा आपका, ये भी कैंसिल, एट वन ज़ा एट, एट वन जीरो जीरो और वन वन ज़ा वन। ये तीनों को प्लस कर दो फटाफट, कितना आ रहा है four six six one one. अब इसका मल्टीप्लाई अगेन आपको फिफ्टी फोर से करना है, वन वन सिक्स सिक्स फोर। देखो फोर फोर सिक्सटीन कैरी वन, सिक्स फोर ज़ा twenty four, one twenty five carry two, again twenty four twenty six carry two, again वापस क्या हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर टू सिक्स, फोर वन ज़ा फोर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी कैरी टू, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी टू थर्टी टू हो जाएगा कैरी थ्री। अब यहाँ वापस हो जाएगा thirty, thirty three carry three, five one ज़ा फाइव, थ्री कितना हो जाएगा आपका एट, और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। अब इसको प्लस कर दो आप, six five eight nine twelve six, कितना आया सिक्सटी। यहाँ पे हम लोग डिवाइड करेंगे इसको फटाफट, यहाँ पे डिवाइड करती हूँ मैं, हंड्रेड से डिवाइड करना है हमें क्या, sixty two nine eight five six. अब देखो फटाफट हंड्रेड सिक्स कितना हो जाएगा आपका सिक्स हंड्रेड। ओके, कितना आ गया ट्वेंटी नाइन, ये एट को यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड, एट को यहाँ पे लिख लिया हमने। अब क्या हंड्रेड टू ज़ा टू हंड्रेड, कितना आ गया नाइन्टी एट, अगेन फाइव यहाँ रख लो, हंड्रेड नाइन ज़ा कितना आ गया नाइन हंड्रेड, कितना बचेगा एटी फाइव। अब ये सिक्स यहाँ आ जाएगा है ना, सिक्स आ गया। अब हंड्रेड एट ज़ा हो गया कितना एट हंड्रेड, कितना बचा फिफ्टी सिक्स। अब पॉइंट लगा दो, ये ये हो जाएगा आपका फाइव सिक्सटी। अब हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड, अब कितना बचा सिक्सटी, अब लगा दो जीरो तो हंड्रेड सिक्स कितना आया आंसर आपका ए का, ए का वैल्यू कितना आया आपका, देखो six two nine eight point five six. Okay, ये आपका क्या आया टोटल अमाउंट। अब आपको निकालना है क्या, Compound Interest. तो यहाँ पे मैं इसको पहले रफ कर दूं सब एक्स्ट्रा पार्ट्स। देखो मल्टीप्लाई किया हुआ पार्ट्स यहाँ पे है। चलो यहाँ पे लिखोगे आप लोग compound interest equal to A minus P. A कितना है आपका six two nine eight point five six, P कितना था आपका फाइव थाउजेंड। अब इसको आप लोग जब माइनस करोगे तो आपका Compound Interest कितना आएगा, देखो यहाँ पे compound interest is equal to हो जाएगा आपका one two nine eight point five six. ये रहा आपका फाइनल आंसर। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व कर लिया। अब हम लोग करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट क्वेश्चन क्या है थ्री, और सॉल्व करते हैं यहाँ पे कैसे हो जाएगा फटाफट। देखो इसमें फॉर्मूला बहुत ही इजी है, बट इसको जब आप सॉल्व करोगे तो बहुत डिफिकल्ट हो रहा है लास्ट में, है ना, मल्टीप्लाई करने में। बट कोई नहीं, अगर आपको मल्टीप्लिकेशन आता है तो ये प्रैक्टिस सेट और ये चैप्टर आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। चलो गिवन क्या क्या है हमें, गिवन लिख दो P is equal to four thousand, rate कितना दिया हुआ है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट और एन नंबर ऑफ ईयर कितना दिया हुआ है टू। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A is equal to P bracket one plus R upon hundred raise to N. हम लोग इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे क्योंकि हमें प्लेस कम पड़ जा रही है ना, तो इसको मैं दो दो प्लेस में डिवाइड कर देती हूँ। अब हमें फुल स्पेस मिल जाएगा। चलो अब सॉल्व करते हैं। P कितना है फोर थाउजेंड लिख दो, वन प्लस are कितना है seven point five upon hundred raise to N कितना है टू। ये आपको वैल्यू पुट करने आना चाहिए, सही सही वैल्यू है, ये नहीं कि आपने पी की जगह पे आर की आर की वैल्यू को पुट कर दिया, ऐसा नहीं। क्वेश्चन में देखो किसकी वैल्यू क्या दिया है वही आपको पुट करना है। अब next A is equal to four thousand, hundred one ज़ा हंड्रेड, तो ये कितना हो जाएगा आपका one zero seven point five upon hundred raise to two. अब रेस टू टू आया मतलब क्या, हम इसको दो बार लिखेंगे। ओके, यहाँ पे मैं लिखती हूँ A is equal to Four thousand one zero seven point five upon hundred, again one zero seven point five upon hundred. अब क्या देखो, ये टू ज़ीरो, ये टू ज़ीरो कैंसिल, यहाँ से वन ज़ीरो, यहाँ से वन ज़ीरो कैंसिल, अगेन जाएगा क्या, कुछ कैंसिल हो रहा है, देखते हैं। अब जितना बचा उतना पहले लिख लो। Multiply one zero seven point five multiply by one zero seven point five upon ten. A is equal to, अब देखो अब मैं इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन करूंगी और लास्ट में डिवाइड बाय टेन कर दूंगी तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैंने पूरा मल्टीप्लिकेशन करके आपको दिया है। देखो क्या किया मैंने, पहले one zero seven point five multiply by one zero seven point five, ये आंसर आया। फिर वापस आपको उसको फोर से मल्टीप्लाई किया और then उसको मैं टेन से डिवाइड किया तो मेरा आंसर क्या आया ये। ओके, तो आप लोग मल्टीप्लाई कर लेना, आप लोग अभी एट स्टैंडर्ड में हो, वेरी स्मार्ट। अब क्या ये हमारा क्या आया, अमाउंट आ गया। अब हम हमें क्या निकालना है, Compound Interest. तो यहाँ पे आप लोग लिखोगे Compound Interest इक्वल टू क्या होता है, ए माइनस पी, मतलब अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। अमाउंट कितना है four thousand six hundred twenty two point five minus P कितना है आपका फोर थाउजेंड। जब इसको आप माइनस करोगे तो आपको आंसर आएगा सिक्स ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। ये आपका क्या आया, Compound Interest. तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर थर्ड भी सॉल्व कर लिया। ओके, अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया है, Sameer Rao has taken a loan of rupees. ये देखो कौन है, समीर राव है। इसने बैंक से कितना दिया, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड लोन लिया और इसके ऊपर उसने रेट कितना लगा, ट्वेल्व परसेंट, और कितने साल के लिए, थ्री ईयर के लिए। ठीक है, तो हमें क्या, हमें प्रिंसिपल मिल गया, हमें रेट मिल गया, नंबर ऑफ ईयर भी मिल गया, तो बताओ और क्या चाहिए, बाकी हम खुद निकाल लेंगे। ओके, अब पूछा क्या है, क्या निकालना हमें, if the interest is compounded annually then how many rupees should he pay to clear his loan. How many rupees, मतलब हमें निकालना है सिर्फ अमाउंट, बोला नहीं यहाँ पे कि आप हमें Compound Interest भी फाइंड आउट करके दिखाओ, तो हम सिर्फ यहाँ पे अमाउंट निकालेंगे। ओके, चलो अब गिवन क्या है फटाफट लिख लो। गिवन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, प्रिंसिपल क्या क्या है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, रेट कितना दिया है बच्चा ट्वेल्व परसेंट, और टाइम कितना दिया हुआ है थ्री ईयर। फटाफट फॉर्मूला लगा दो, बस सॉल्व हो जाएगा। A is equal to P one plus R upon hundred raise to N. A P कितना दिया हुआ है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, साथ में सॉल्व करो। ओके, साथ में सॉल्व करना है सबको। वन प्लस are कितना है twelve upon hundred, number of year three.
A is equal to 12,500, multiply कर दो यहाँ फटाफट, 112 अपॉन 100 रेज टू 3, इसको लिखना है आपको 3 टाइम्स 12,500, 112 upon 100 into 112 upon 100 into 112 upon 100। Okay, अब इसको सॉल्व करना है। 20 20 कैंसल आउट, कितना बचा यहाँ पे अभी 125। जितना कैंसल होता है उतना कैंसल कर देने का, बाद में सबका मल्टीप्लाई करके डिवाइड में जो भी रहेगा नंबर उससे डिवाइड कर देने का। ओके, सिंपल। 112 ये पूरा कैंसिल हो गया, इंटू क्या हो जाएगा 112 अपॉन 100 इंटू 112 अपॉन 100। अब यहाँ देखो क्या हो जाएगा फटाफट, अब ये कैंसिल हो रहा है, 5 से जाएगा क्या, देखो 5 से, 5 टू ज़ा 5 टू ज़ा और ये हो जाएगा आपका 5 फाइव ज़ा, वापस कैंसिल हो गया। और कैंसिल होगा क्या, यस देखो 5 फोर ज़ा 5 फाइव ज़ा, कितना आया 5 into 112 into 112 into 112 100 into 4 कितना हो जाएगा 400। अभी वापस कैंसिल हो रहा है क्या, यस देखो 5 वन ज़ा 5 एट ज़ा, कितना आ गया 80। चलो 112 हमने कितना छोटा कर लिया है ना, अपॉन 80। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करो और डिवाइड 80 कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ मैं सॉल्व करके आपको अभी फटाक से दिखाती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखो मैंने फटाफट सॉल्व किया। यहाँ पे देखो 112 मल्टीप्लाई बाय 112 कितना आया, इतना आया। फिर मैंने क्या किया, इसमें वापस से 112 से मल्टीप्लाई किया तो मेरा ये आंसर आया। फिर अगेन मैंने इसको 80 से डिवाइड किया तो मेरा क्या आया, फाइनली ये आंसर आ गया। मतलब हमें अमाउंट मिल चुका है। अमाउंट कितना दिया हुआ है, 17561.60। ये हमारा आ गया फाइनल अमाउंट। कितना है देखो 17,561.60 समीर राव को पे करना पड़ेगा। कब, 3 साल के बाद। तो देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, how many rupees should he pay to clear his loan. तो यहाँ पे आप लोग लिखोगे, लास्ट में आपको आंसर लिखना है 17,561.60 rupees should he pay to clear his loan. Okay, उसे इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा तीन साल के बाद, तभी उसका लोन क्लियर होगा। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व कर लिया। क्वेश्चन नंबर थ्री और लास्ट सम से, to start a business Akala has taken a loan of rupees eight thousand. तो ये क्या हो गया आपका प्रिंसिपल, और रेट कितना लगा टेन एंड द हाफ, मतलब कितना टेन पॉइंट फाइव आप लोगे। ओके, वन बाई टू को क्या बोलते हैं हम लोग जीरो पॉइंट फाइव, इसके लिए हो गया टेन पॉइंट फाइव। पीसीपीए मतलब percent per annum. After two year, two मतलब क्या टू ईयर, ये आपका क्या हो गया number of year. How much compound interest will she have to pay. अब हमें यहाँ पे निकालना है Compound Interest. तो Compound Interest हमें कब मिलेगा, जब तक हमें टोटल अमाउंट नहीं मिलेगा। तो हमें इसमें ए भी फाइंड करना है और Compound Interest भी फाइंड करना है। चलो यहाँ पे देख लो, शकाला है, इससे एक बिजनेस स्टार्ट करना है जिसके लिए उसको कितना चाहिए एट थाउजेंड का लोन। तो ये उसका बिजनेस है छोटा सा शॉप का, उसने लोन लिया, उसने रेट कितना पे, उसको रेट कितना पे करना पड़ेगा टेन पॉइंट फाइव। ये हमारा हो गया रेट, ये हमारा हो गया प्रिंसिपल। अब कितने साल के लिए लिया उसने, टू इयर्स के लिए। ओके, तो यहाँ पे हमने एक समझ लिया कॉन्सेप्ट। चलो अब स्टार्ट करते हैं सोल्यूशन। गिवन क्या क्या है लिख लो फटाफट। Given P is equal to कितना है एट थाउजेंड, रेट कितना है टेन पॉइंट फाइव और टाइम कितना है मतलब एन टू ईयर। चलो अब क्या formula, A is equal to P bracket one plus R upon hundred raise to N. P कितना है आपका एट थाउजेंड, वन प्लस रेट कितना आपका टेन पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड, यहाँ पे हो जाएगा टू, एट थाउजेंड, ये कितना हो जाएगा हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, तो ये हो गया हंड्रेड प्लस टेन पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा वन वन टेन पॉइंट फाइव, है ना, और ये हो जाएगा आपका हंड्रेड। <coughs> अब यहाँ दो बार लिख दो एट थाउजेंड, इसको दो बार लिख दो। अब बताने की जरूरत नहीं मिस क्यू, क्योंकि हमने ऑलरेडी दो तीन सम्स में कर लिया है हंड्रेड। चलो अब ये सॉल्व करेंगे हम लोग। ये two zero two zero cancel हो गया, ये one zero one zero cancel हो गया। ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एट इंटू into one zero upon ten. अब क्या हो जाएगा यहाँ देखो आप, टू फोर ज़ा और टू फाइव ज़ा, four into one zero five into one zero five upon five. अब इसके आगे ये सॉल्व नहीं होगा तो आप इन तीनों का मल्टीप्लाई करो और डिवाइड बाय फाइव कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। क्या किया मैंने, पहले इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई किया, जो आंसर आया उसमें वापस से मैंने फोर से मल्टीप्लाई किया, फिर जो आंसर है उसको फाइव से मैं डिवाइड करता। हमारा आंसर कितना है, मतलब ए, ए हमारा कितना आया बच्चों, nine thousand seven hundred sixty eight point two zero. ये क्या है हमारा अमाउंट। अब क्या निकालना हमें, Compound Interest. तो यहाँ पे लिख दो आप लोग Compound Interest इक्वल टू क्या हो जाएगा, A minus P, nine thousand seven hundred and sixty eight point two zero minus principal कितना है एट थाउजेंड। कितना एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ेगा, one thousand seven hundred sixty eight point two zero. तो ये रहा हमारा Compound Interest का अमाउंट, हमने फाइंड कर लिया। लास्ट में क्या बोला है, लास्ट में क्या बोला है देखो, how much compound interest will she have to pay. तो यहाँ पे आप लोग लिखोगे आंसर में she has to pay one thousand seven sixty eight rupees. Okay, तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर थ्री भी सॉल्व कर लिया। तो इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ओके, डोंट वरी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Do like, share and subscribe our YouTube channel. Bye guys.